वेलकम फ्रेंड्स, यह वाचिंग सर्राल इंग्लिज ग्रूप, ए स्टेप तो आट्स इंग्लिज वर्ल्ड और हमारे साथ सीखे बहुत ही आसान तरीके सिंग्लिज इसी सुरेश मौरे, और फ्रेंड्स जिस तरह से हम हमारे रिवीजन पैटन के साथ में आगे बढ़ रहे ह हैं पैटन सेकंड के रिवीजन हमा और सेंटे वर्फ के साथ में करके देखते हैं पैटन सेंटेस के रिवीजन वाकश्ट के अनुसार बदलना हमें होता है हुभर जिस 挺 में हमें वह पूछा गया है हमें उसी अनुसार, उसे convert करना होता है और आपने इस तरह के sentences आपने अपने exams में, आपने entrance days जो होते हैं, वहाँ पर किया होंगे, exams में हमें do as directed के माध्यम से, इस तरह के sentences हैं वो पूछे जाते हैं, हम tense का reason कर रहे हैं, हमारे patterns second type two के माध्यम से, और ध्यान दीचे हमने इस तरह के sentences बनाएं, जहां पर हम नमारे easy mark, और was work के sentences हैं, हमने उसे bean के रूप में बदला है, अर्थार, easy mark जो हमारा helping work है, उसका second form was work होता है, और जो was work हमारी साहिक के रिया है, second form past में, उसका third form हमारा bean होता है, तो हम इस तरह के sentences पहले भी convert किये हैं, बनाएं अलगातार, और आज हम इस तरह के sentences और देख सकते हैं कि कि यहां पर हम bean का यूज़ करेंगे, easy mark और was work के third form के रूप में, तो चैके sentences देखते हैं, आप अपने screen पर देख रहे हैं, इस तरह के sentences, जो हम परिवतन करेंगे, आप एक्षरों में देख रहे हैं, जिस भी tense में हमें परिवतन करना होगा, उनके आप कार में पर प्रेकेट म से फिर से देखेंगे, अगर आप अभी note नहीं करते हैं, तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, आप अपने notebook pen copy निकाल करके तयार हो जाए, do as directed के sentences सिखने के लिए नए परकार से sentences जो होते हैं, उनके परिवतन किस तरह होते हैं, हम exams में किस तरह से perfect number ला सकते हैं, हमारे tense को किस तरह से होगा, जो हम set 5 कर रहे हैं, इसका मतलब है, इसके पैदे हमने 4 sets जो हैं, इस तरह के division कर चुके हैं, आज हमारा 5 set है, 5 sentences के परकार हम देखते हैं किस तरह से होगे, तो हमारा पहला sentence था, she flew away her parrots, उसने अपना मिठ्धू, उसने अपना parrot उड़ा दिया है, हमें इसे बनाना है, present perfect के अंतरगत, तो देखिए हमारा answer होगा, she has flown away her parrots, तो पी लेक्षरों से आप हर बार answers तो questions के format को देखते जाए, जिस रूम में हमें बनाना होगा, हम इसे पी लेक्षरों में अलग-अलग color code से आपको दिखाया है, हमारा second sentence है, they have drawn pictures, तो हमें इसे बना है, यहाँ पर विल्हो के साथ third form, हम perfect tense में use कर रहे है, हमारा third sentence देखिए, you will have been beginning, this work हमें बनाना है past perfect में, हमें third form फिर से use करना होगा, begin का, you had begun this work, हमारा third form हो जाएगा, हमारा answer है, you had begun past perfect में, my friend spread this rumor, change into negative, हमें इस sentence को negative बनाना है, सबसे पहरे हम समझते हैं, कि यह tense किस format में है, कि sense में है, तो हमारा जो sentence है, spread यह second form है, spread के तीनों form एक जैसे होते हैं, अगर यह spread first form होता, तो इसमें SESIS का नियम ज़रूर लगा होता, क्योंकि हमारा SESIS का नियम यहाँ पर use होने मारा था, हमारा friend एक वचन है, singular है, और हमें singular subject के साथ में हमेंसा SESIS के नियम use करने हो my friend did not spread this rumor, तो जो हमारा sentence होगा, negative बन जाएगा, जान दीचे, spread यहाँ पर second form में है, तो हम देखते हैं, हमारा पांचवा नंबर sentence, did you go, fix, हमारा यह sentence पहले से, past, simple past में interrogative है, और जब हम इसे बनाएंगे, simple past में ही आप देख रहे है, past indifferent में हमें यह बनाने की कहा चारा है, औ यह कोई परिवर्तार हमें नहीं करने की जुरत है, क्योंकि हमें sentence affirmative बनाने के लिए नहीं कहा जा रहा है, तो यह sentence जैसा है, आप उसे वैसा ही छोड़ दीजे, हो सकता है, exam में कभी confuse करने के लिए आप से पूछ लिया जाए, तो ध्यान दीजे, वो पहले से stance में है, हम उसे नहीं बदलेंगे, क्योंकि हमें बदलने की जुरत नहीं बढ़ रही है, तो यह 5 sentence हमने देखे, अभी जो आपने questions देखे थे, उन questions को हमने यहाँ पर बदल दिया है, do as directed के format में हमने change किया है, आप हमारे इस वीडियो को फिर से एक बार रिस्टार्ट करके सारे sentences देख लि लिएम के अमसा, तो चली हमारा जो अगला sentence है, छटवा नमबर sentence आप अपने screen पर देखे, does he tell a lie, फिर से हमारा interrogative sentence है, हमें बनाना है इसे past continuous के अंतर गया, तो हम इसे बनाएंगे, does he, तो जो हमारा sentence है, does he tell a lie, हमारा past continuous हो जाएगा, was he telling a lie, हमारा continuous tense ng के format में बदल चुका ह है, हमारा answer हो गया है, was he telling a lie, हमारा सात्वा नमबर sentence है, if this a late news हमें बनाना है past perfect में, तो ध्यान दीजिए, हमारा helping work है, यहाँ पर each, उसका जो third form होगा, इस समय past perfect में, वो being, हमें easy mark के verb से मिलेगा, each का third form हमें मिलेगा, being, हमारा answer होगा, it had been a late news, तो कि हाँ पर कोई मुख्य किरिया नहीं है, तो हमें जो third form मिलेगा, इस सेंस में past perfect के लिए, वो being होगा, जो हमें सहे किरिया से मिलेगा, each से मिलेगा, तो हमने देखा है, each mark की भी, जो third form होते हैं, वो being होते हैं, तो यह हमारा आठवा नमबर sentence है, they may follow the path of truth, हमें बनाना है past indifferent, हमारे पास जो यहाँ प follow उसको परिवयता नहीं करना हुगा, they might follow that path of truth, ध्यान दीजिए आपको दू बार परिवयता नहीं करना है, हमने में को might कर दिया है, might past का model होता है, और may present का model होता है, तो यहाँ पर might past में बदलके answer हमारा simple past में हो गया, no number का sentence देखे, I draw a truck हमारा sentence है, second form में हमें इसे बनाना है future perfect में, future perfect में हमें third form यूज़ करना है, I will have driven a truck, तो हमारा answer, third form के रूप में, I will have driven a third, तो आप चुद देख रहे हैं यहाँ आपको answer, आपने अगर सारे टेंस के formula आपको contest याद है, तो आप बहुत आसानी से समझ पा रहे होंगे, चले हमारा दस्वन नमबर, इस sentence में देखे, इस set का आखरी sentence है, जी ही strive hard, strive का मतलब होता है, बहुत मैनत करना, अभी हमारा sentence है, interrogative format में प्रसनात्मा, इसे affirmative बनाने के लिए कहा जा रहा है, तक कारात्माद बनाने के लिए कहा जा रहा है, तो answer हमारा, जो focus is strong hard, तो second form है strive का वो हमारा use करना होगा, हमें strong, तो हमने ये 10 sentence से देखे हैं, friends आप हमारे इस वीजियो को फिछते, एक बार start करके देख लिए, sentences को पहचान लिए, कोई confusion या doubt कोता है, तो ज़रूर comment करिए, इस तरह के sentences, आपको exam में पूछे जाते हैं, तो जिस तरह से आप answer बनाना सीख रह करेंगे, अगर आप कोई sentence miss करते हैं, चुप जाते हैं, तो इस वीजियो को फिर से एक बार start करके जरूर देखेगा, हमारे चैनल को subscribe करेंगे, लो गतर पहुंचाइए, बूलों भी अपनी क्रामन फिर देख करके, इस तरह से color code के मादन से सीख पाएंगे, तो चली हमारा pattern second revision हम कर रहे हैं, कुछ और sentence में देखते हैं, वाक्तों को tense के मसारा कैसे बदला जाता है, जिस tense में हम से पुछा गया है, और हम कुछ और sentence करते हैं, जो आपके लिए sentence में, आप जो है, वो homework होगा, do as directed, आपके लिए आपको करना होगा, इसी गिजी से करेंगे, जिस तरह से अब भी हमने किये हैं, हमारे sentences, pattern second, type two के माजहम से, आप अपने screen पर जो देख रहे हैं, ये sentences आपके लिए, homework है, sentences आप note कर लिए, अराम से note करिए, हमारे screen को रोख लिए, pause करिए, और सारे sentences को जो आप देख रहे हैं, उसी अनुसार बदलने की कोशिच करेंगा, आपके answer हम ऐसे experience आपने हमारे साथ कैसे अंभो किया है, वो आप देखिए, और comment करिए कि इस तरह के sentences हम और बना पाएं, आपके लिए, वीडियो करा पाएं, धिरे-धिरे हम हिंदी के मज़्दम से English सीख पाएं, exams में हम भूरे number किस तरह से ले पाएं, इस तरह से हम धिरे-धिरे करक हम बढ़ा सकते हैं, confidence level हम बढ़ा सकते हैं, तो friends ये 10 sentences आप देखिए, इमके second, third form अगर आपको कोई problem होती है, तो हमने आपके साथ video share किया है, जहापर हमने second और third form जो बनाने के नियव होते हैं, link हमने आपके साथ share किया है, आप हमारे playlist में भी जा करके देख सकते हैं किस त हमने यह homework दिया आपको, आप solve करिएगा, आपके answers हमारे साथ share करिएगा, screen को रोक लिजिए, हमारे answer को खिट से देख लिजिए, पिछले चुछ हमने भी solve किया है, पिछले वीडियो को देखे और answer बनाने की questions करिए, keep watching Surah Liris Guru, a step towards English word, subscribe our channel, like and comment, press bell icon so that you can get latest to share your knowledge योता, बने